आज की इस वीडियो में मटर पुलाव की रेसिपी मैं शेयर करूंगी। ढाबा और रेस्टोरेंट से बढ़िया घर में ही मटर पुलाव बना करके तैयार करेंगे बिल्कुल आसानी से। इसे बच्चा भी बना ले, इतना आसान है मटर पुलाव बनाना। हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और Nutriveggies channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने पुलाव बिरयानी वाली लंबी वाली राइस एक कप। इसे धो करके थर्टी फोर्टी मिनट के लिए पानी में छोड़ देंगे भीगने के लिए। यहाँ पर लिया है मैंने 200 ग्राम मटर के दाने, हरा ताज़ा मटर है। मटर अक्सर हम सब्जी बनाते हैं, पुलाव बनाते हैं तो पिचकू सा हो जाता है, तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया एक ट्रिक है जिससे मटर बिल्कुल फ्रेश फ्रेश रहेगा। तो थोड़ा सा पानी ले लीजिए, यानी कि एक कप पानी डाल लीजिए, उसमें नमक डाल दीजिए, पानी को गर्म होने दे। जब पानी गर्म हो जाए उसमें मटर डाल दीजिए और दो से तीन मिनट पानी के अंदर मटर को इस तरीके से गर्म कर लीजिए, उबाल लीजिए। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए। तुरंत मटर को पानी से निकाल करके एकदम फ्रिज के पानी में डाल लीजिए। इस तरीके से ठंडा पानी ले लीजिए, फ्रिज का पानी हो तो, या फिर आइस क्यूब पानी में डाल करके मटर को डाल दीजिए। ना तो ये पिचकेगा, ना ही सब्जी या पुलाव बनने के बाद में इसका कलर ख़राब होगा। आप इसे पंद्रह से बीस दिन फ्रिज में रखिए और पुलाव बिरयानी या फिर सब्जी बनाइए, बिल्कुल परफेक्ट रहेगा, हरा ताज़ा बिल्कुल फ्रेश। तो इस तरीके से मटर को प्रिजर्व करना। यहाँ पर लिया है कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच देसी घी। घी जैसे ही गर्म हो जाए उसमें ये मसाले डाल देंगे। तो एक चम्मच जीरा, एक स्टार फ्लावर, एक तेज़पत्ता, चार पाँच लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और तीन छोटी इलायची ली है मैंने। इलायची का दबा करके एक तरफ से मुंह खोल दे और घी के अंदर डाल देना। बड़ी इलायची के छिलके हटा देना, दाने निकाल लेना। तो इस तरीके से बनाओगे तो पुलाव बहुत ही परफेक्ट बनेगा। अब मसाले को एक बार चला दे और इसे फूटने दे। यहाँ पर मसाले फूट चुके हैं, इसमें डाल लेंगे तेज़पत्ता। तो दो टुकड़ों में तेज़पत्ता को तोड़ ले और डाल दे। अब यहाँ पर डाल देंगे कटा हुआ गाजर और गाजर को कुछ सेकंड के लिए सौटे कर ले, क्योंकि गाजर पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। यहाँ पर लिया है दस से बारह काजू और लिया है दस से बारह किशमिश और डालेंगे लंबा स्लाइसेस में कटा हुआ एक प्याज, दो हरी मिर्च और इन मसालों को भून लेंगे। किशमिश और काजू जो हमने डाला है उसको बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, इस मसालों के साथ हल्का सा ये रोस्ट हो जाएगा। यहाँ पर डालेंगे एक आलू, उबाला हुआ आलू है, उसको कट करके डाल लेंगे और चलाते हुए इन सब्जियों को सौटे कर लेंगे।
अब डाल लेंगे मटर, जैसा कि मैंने बताया, आप देख सकते हो मटर कितना बढ़िया हरा ताज़ा और फूला फूला सा है। तो मटर को डाल देंगे और चला देंगे कुछ सेकंड के लिए, इसे सब्जियों के साथ भून लेंगे। अब यहाँ पर डाल देंगे भिगोया हुआ चावल जो हमने भिगा करके रखा हुआ था। पानी निकाल दीजिए और चावल को डाल लीजिए। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना और एक बार सब्जियों के साथ चावल को डाला, डाल करके कुछ देर के लिए एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे। अब डाल देंगे यहाँ पर पुलाव बिरयानी मसाला। ये मसाला मैंने एक चम्मच डाला है, यही मसाला यूज किया है। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लीजिए और सारे चीज़ों को अच्छे से एक साथ मिक्स कर दीजिए। बहुत देरी से भूनना नहीं है, नहीं तो चावल जब बना लेंगे उसके बाद टूटना शुरू हो जाएगा। तो चावल को बहुत देर नहीं भूनना, सिर्फ मिक्स करना है। एक बाउल चावल है तो इसे दो बाउल पानी डाल देंगे। नाप याद रखना दोस्तों, जिस चीज़ से माप लेंगे चावल का उससे एक चावल और दो उससे पानी डालेंगे, यानी कि एक कप चावल लीजिए और दो कप पानी डालिए। इस तरीके से मिक्स कर देंगे। और एक चीज़ और डालना है, इसमें डालेंगे केसर। दूध में भिगा करके मैंने केसर डाला हुआ था, दस से बारह धागे, और चला देंगे क्योंकि पुलाव में बहुत बढ़िया सही खुशबू आएगी और इसका स्वाद भी बढ़िया बनेगा। अब ढक्कन लगा देंगे, गैस का फ्लेम थोड़ी देर फास्ट कर देंगे। फास्ट फ्लेम पर इसको एक बार उबालना है इस तरीके से। अभी ढक्कन हटा करके मैं दिखा रही हूँ, अच्छा से उबलना शुरू हो गया है। अब इसमें अदरक के जुलियन डाल देंगे एक चम्मच। लंबे लंबे इस तरीके से अदरक काट लीजिए और डाल दीजिए। मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डाला है, स्किप किया है। आपको पसंद है तो आप डाल सकते हो। ढक्कन लगा देंगे। अब गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम पर पुलाव को पाँच मिनट पकाएँगे। पुलाव हमारा पक करके तैयार हो जाएगा। अभी ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो दोस्तों कितना बढ़िया अलग-अलग खुला खुला पुलाव हमारा बन करके तैयार हुआ है। एक चावल को दबा करके इस तरीके से देख लें तो चावल भी यहाँ पर पक गया है, बिल्कुल परफेक्ट, ना गीला हुआ है और ना ही इसमें पानी है, बिल्कुल परफेक्ट तैयार है पुलाव हमारा। अब इसमें हरा धनिया कटा हुआ डाल दे मुट्ठी भर। अब तेज़पत्ता का काम खत्म हो चुका है तो अब इस समय पर तेज़पत्ता निकाल सकते हो और हरा धनिया डाल देंगे इस तरीके से। धनिया डालने के बाद में इस पर ढक्कन लगाइए और पाँच मिनट छोड़ दीजिए इसे सेट होने के लिए। अब यहाँ पर पुलाव बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार है, सब कुछ सेट हो चुका है। अब गर्मा गर्म सर्व कीजिए रायता या फिर चटनी के साथ। तो है ना परफेक्ट रेसिपी जिसे बच्चा भी बना ले और पाँच मिनट में मनचाही पुलाव बन करके घर में तैयार हो जाएगा। रेस्टोरेंट जाने की कोई ज़रूरत नहीं, घर में बनाइएगा ये बढ़िया सा खुशबूदार पुलाव। और कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट के द्वारा शेयर करना दोस्तों।